हेलो प्यारे दोस्तों, स्वागत है आपका InterviewClasses में। बात करेंगे आपके वार्षिक परीक्षा जो English का पेपर होने वाला उसके बारे में, ठीक है। इससे पहले दो पेपर अपलोड किए जा चुके हैं, अगर आपने वो नहीं देखे तो जाके ज़रूर देखिएगा और इसके वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक भी मिलेगा, वहाँ जाकर भी आप देख सकते हैं। ये आपके प्रैक्टिस के लिए, ताकि आपकी प्रैक्टिस एकदम बेहतरीन हो जाए, पेपर देखते ही आपको कोई टेंशन नहीं हो और आसानी से आप इजीली सॉल्व कर लें, ठीक है ना। बाकी सब्जेक्ट के पेपर भी धीरे धीरे अपलोड हो रहे हैं, ठीक है ना, सारे आपको मिल जाएंगे, ठीक है। English के लिए कंप्लीट सिलेबस कंप्लीट किया जा चुका है, साइंस में भी लगभग हाफ तक पहुंच चुके हैं, पेपर वगैरह डाल दिए हैं, चैप्टर के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो डाले जा रहे हैं। पांच चैप्टर कंप्लीट हो चुके हैं, बाकी जल्दी आपको सारे मिल जाएंगे। और मैथ्स में भी चल ही रहा है, एक शानदार पेपर डाला हुआ, अगर आप वो कर लेते हैं मैथ्स का तो उससे बाहर कुछ आना नहीं है, ठीक है ना। तो उसका भी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा, जाकर आप देख सकते हैं। नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए आगे देखते हैं अपना पहला जो सेक्शन होगा, पेपर आपके पूरा हंड्रेड मार्क्स का होने वाला, आप जानते हैं तीन घंटे पंद्रह मिनट समय मिलेगा आपको, ठीक है ना। इंस्ट्रक्शन लिखा हुआ है सेक्शन ए, जैसा कि आप पेपर में अब तक पेपर पैटर्न से बिल्कुल वाकिफ हो चुके हैं कि आपको बीस नंबर के पैसेज मिलेंगे, लेकिन आंसर कैसे देना ये डिपेंड करता है आप पे। पहले आप क्या करोगे, पैसेज को पढ़ोगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट जो ग्रामर के कॉन्सेप्ट है वो भी आपके इस वीडियो में कंप्लीट होने वाले हैं, ठीक है ना। तो बेफिक्र होकर आराम से देखते रहिए, ठीक है। पैसेज पहले, सबसे पहले पैसेज को पढ़ना स्टार्ट करेंगे। देखते हैं द कॉन्क्वेस्ट, कॉन्क्वेस्ट का मतलब होता है जीत हासिल करना, विजय हासिल करना। Of happiness has meant different facts to different generations. कहने का मतलब खुशी हासिल करने के अलग अलग तरीके अलग अलग जनरेशन के लिए अलग अलग होते हैं, ठीक है ना। कोई को खुशी किसी काम में मिलती है, किसी को किसी काम में मिलती है, ठीक है ना। और forefathers, forefathers means हो गया हमारे जो पूर्वज हैं। टुक सेकंड फॉर्म आई क्योंकि पहले की बात बता रहे हैं। प्राइड इन स्कॉलरशिप, स्कॉलरशिप का मतलब होता है, स्कॉलरशिप एक स्कूल में दी जाती, कॉलेज में दी जाती है, वो अलग है, ठीक है ना। ये स्कॉलरशिप का मतलब, अच्छा ये जो स्कूल कॉलेज मिलती है किन के लिए मिलती है, उन बच्चों के लिए जो क्या होते हैं, मेधावी या विद्वान होते हैं या होशियार होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे स्कॉलरशिप का मतलब हुआ होशियार या विद्वान, विद्युत या विद्वता जिसमें होती है उसे, ठीक है। Spirit of, spirit of sacrifice और solicitude for the welfare of others. Solicitude का मतलब होता है किसी के बारे में चिंता करना, सोचना। सेक्रीफाइस यानी बलिदान करना। स्पिरिट यानी आत्मा है, मतलब कोई ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के कल्याण के बारे में, वेलफेयर के बारे में सोचता है, ठीक है ना। शब्दों को ध्यान से देखते जाइएगा, पैसेज बिल्कुल वैसे ही आते हैं, हो सकता है यही एग्जाम में आ जाए, ठीक है ना। तो बेहतरीन ढंग से करिए, अप्रोच करना सीखिए इस चीज़ को, ताकि आगे फ्यूचर में, क्योंकि पैसेज टफ से टफ मिलते हैं आपको, ठीक है ना। अगर आप पढ़ना और इनको आंसर ढूंढना सीख गए तो कोई दिक्कत ही नहीं होगी, ठीक है ना।
गॉन आर दोज डेज, वो दिन अब बीत गए, ठीक है। Today we live in live only for our self, आज हम सिर्फ अपने लिए जी रहे हैं, ठीक है ना। We are jealous of the advancement of our neighbours. आजकल जेलियस फील होती है, जेलियस यानी क्या कहते हैं जिसको, ईर्ष्या, ईर्ष्या फील होती है। एडवांसमेंट, एडवांसमेंट यानी अपने पड़ोसी आगे निकल जाते हैं तो उनसे हमें नफरत होने लगती है, ईर्ष्या होती है। We end up tense and unhappy, और जिसके कारण टेंस रहते हैं, अनहैप्पी उदास रहते हैं, ठीक है। द टर्म हैप्पी, ये जो टर्म हैप्पी वर्ड है ना, has a variety of meanings, इनके कई वेराइटी है। It stands for the lucky, इसका मतलब होता है लकी होना भी होता है, फॉर्चुनेट भाग्यशाली, कंटेंट इन संतुष्ट, ग्लैड इन खुश, और एप्ट, एप्ट का मीनिंग होता है प्रवृत्त होना या किसी चीज़ को पाने की इच्छा रखना, ठीक है। Happiness lies within the mind of the individual, और ये हैप्पीनेस कहाँ रहती है, अपने माइंड में रहती है, ठीक है ना। No amount of external wealth, कोई भी एक्सटर्नल यानी जो बाहरी धन संपदा है, वेल्थ है, may be helpful in making him happy, कोई भी धन दौलत है ये आदमी को हैप्पी नहीं कर सकती, नो अमाउंट, ठीक है ना। Our forefathers had life style very much different from those we have today. आज हमारा जो लाइफ स्टाइल है, हमारे जो पूर्वज रहे उनका लाइफ स्टाइल बहुत अलग था, ठीक है ना। Their life was based mainly on the concept of simple living and high thinking. उनकी जो कॉन्सेप्ट था वो कैसा था कि सिंपल लिविंग, साधारण जीना, और हाई थिंकिंग और उच्च या ऊंचे विचार या बड़ा सोचना, ठीक है। People were satisfied with whatever they obtained after working hard, और लोग सेटिस्फाई होते थे कि काम करने के बाद उन्हें क्या हासिल हो रहा है। अगर ये पैसेज आपको नहीं पढ़ना था आप वीडियो में थोड़ा आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है ना, इसके सीधे क्वेश्चन आंसर भी देख सकते हैं। Excessive material wealth did not mean much for them, they derived mental satisfaction and enrichment which they aimed at. Aimed यानी लक्ष्य रखना, enrichment यानी समृद्धशाली या समृद्ध होना, किसी सेटिस्फैक्शन यानी संतुष्टि, डिराइव्ड यानी होता है आना, कहीं से हासिल करना, ठीक है। तो कहते हैं कि excessive material wealth did not mean, ज़्यादा बाहरी चीज़ें या वेल्थ होने से, धन होने से ये नहीं होता था कि आदमी में उसका विकास हो जाएगा या सेटिस्फैक्शन मिलेगा, ऐसा नहीं होता था, ये हमारे पूर्वज सोचते थे ऐसा, ठीक है। The structural framework of forefathers families was different from those of ours. उनका फैमिली स्ट्रक्चर भी अलग हुआ करता था। They lived in a cohesive joint family. Cohesive मतलब जोड़ने वाला, कोहेसिव मीन्स जोड़ने वाला परिवार के साथ वो रहते थे जॉइंट फैमिली में। Where they were happier than us, और वहाँ पे वो हमसे ज़्यादा खुश हुआ करते थे।
They cared for each other, एक दूसरे का ध्यान रखते थे। द सिबलिंग्स, सिबलिंग्स मीन्स होता है सहोदर, मतलब जो एक ही उधर से जन्म लेते हैं, सगे भाई बहन। Grew up with their cousin, cousin यानी चाचा ताऊ, इनके बच्चों के साथ सिबलिंग बड़े होते थे। The bond of love which they share cannot be easily found in the nuclear family of the day. और जो उनके बीच में बॉन्ड ऑफ लव हुआ करता था, आज के परिवार न्यूक्लियर यानी एकल परिवार में देखने को नहीं मिलता है। The family provided an emotional cushioning effort effect against tension and stress. और कहते हैं आजकल परिवार के अंदर इमोशनल जो चीज़ें बढ़ रही है, खुद को क्वेश्चनिंग मतलब होता है खुद को आगे रखना या गद्दी पे बैठाना, मतलब खुद को इमोशनली आगे रखने की प्रयास किया जाता है, जिसके कारण आदमी टेंशन और स्ट्रेस में रहता है। अब इसके क्वेश्चन आंसर देखते हैं। दस नंबर का है, ऑप्शन वाले क्वेश्चन दिए हुए हैं, कैसे अप्रोच करोगे देखिएगा। पहला हमसे पूछा गया है कि our forefathers took pride in, forefather जो थे, पूर्वज जो थे, टुक प्राइड इन, उनको गर्व होता था किस पे, स्कॉलरशिप पे, स्पिरिट ऑफ सेक्रीफाइस पे, या वेलफेयर ऑफ अदर्स पे, या ऑल ऑफ दीज. तो हम कहेंगे ऑल ऑफ दीज, ऑप्शन क्या डी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए, how do we feel of our neighbours today. आज हम अपने नेबर्स से कैसा फील करते हैं, तो जेलियस, अभी हमने पढ़ा जेलियस फील करते हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट देखिए,
भाई
Happiness lies within the dash of individual. Happiness है ना वो कहाँ रहती है, हार्ट में, माइंड में, आइज में या नन। तो हम कहेंगे माइंड में, अभी हमने पढ़ा कि वो माइंड में रहती है। Our forefathers life was based on mainly, mainly किस पे बेस होती थी, तो देखिए मेनली हमने अभी यहाँ पढ़ा कि जो लाइफ स्टाइल हुआ करता था mainly concept of simple living and high thinking, ठीक है ना, simple living and high thinking. तो ऑप्शन कौन सा करेक्ट करेंगे देखिए,
बारह दिन होया कोनी की
the concept of simple living, the concept of high thinking और बोथ, तो हम करेंगे बोथ, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा इसमें, ठीक है। फिफ्थ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं,
हाले को ब्याह होया हाले
Dash cannot be found in the nuclear family of the day. आजकल परिवारों में नहीं होता है, क्या नहीं होता, टेंशन होती है ये तो, बॉन्ड ऑफ लव, हाँ बी बॉन्ड ऑफ लव नहीं होता है, स्ट्रेस होता है, ऑल, बाकी ये चीज़ें ऑल नहीं कह सकते क्योंकि ये वाली चीज़ होती नहीं है, ठीक है ना। Bond of love cannot be found in the nuclear यानी एकल परिवार में नहीं होती है। अगला देखिए, fill in the blanks, the family provided and dash cushioning effect. तो इसके अंदर क्या करेंगे, तो हमने अभी पढ़ा था द फैमिली प्रोवाइडेड एंड, तो इसी लाइन को ढूंढेंगे, ये उसी लाइन में हमको मिल जाएगा। तो देखिए कहाँ पढ़ा था हमने, द फैमिली
तो भाई नाराज़ होगी एक।
ठीक है ना। The family provided an emotional, तो इसमें क्या आएगा अपने इमोशनल, ठीक है ना, इमोशनल फिल कर देंगे इसमें, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, cohesive material, excessive material, excessive material did not mean for forefathers, तो ये तो जानते हैं एक्सटीरियल मटीरियल वेल्थ, इसमें आएगा W E A L T H wealth यानी धन, ठीक है, इसमें वेल्थ आएगा, ठीक है, अभी पढ़ा था हमने, ठीक है। डेवलपमेंट, डेवलपमेंट के लिए सबसे जो कॉमन वर्ड है सिमिलर वर्ड ढूंढना है, इसमें सिमिलर लिखा मतलब जिसका सेम मीनिंग हो, तो डेवलपमेंट के लिए कौन सा इसमें और वर्ड हो सकता है पता लगाइए।
हाँ भाई।
तो उनके लिए क्या आ सकता है, हमने एक वर्ड पढ़ा था जिसको हमने इसी लाइन में था कहीं, ठीक है,
मन ठा नहीं तो मैं कही जने तन कही जना अज बारे दिन होया तो मन तो ठा आज बात
ठीक है ना, कहीं यहीं ढूंढना पड़ेगा, ठीक है।
मैं बारह दिन हो गया आज है।
ये इनरिचमेंट है ना, इनरिचमेंट, इनरिचमेंट मतलब कि समृद्धि या विकास होना, ठीक है, तो इनरिचमेंट इसमें करेक्ट ऑप्शन होगा अपना, ठीक है।
भाई के
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं,
आज ही
एंसेस्टर यानी पूर्वज, ये तो फोर फादर, ठीक है ना, ये पड़ा वर्ड ये वाला, ठीक है ना।
मामी तो
फिर अपोजिट वर्ड ढूंढना अपने को, ये एक नंबर का है, तो फॉर्चुनेट का क्या, अनफॉर्चुनेट का क्या था, फॉर्चुनेट पैसेज में था, ठीक है ना, तो ये हो गया इसका आंसर, ठीक है।
करे बातों का बात के बोली पापा ले
अब नेक्स्ट वाला देखते हैं, नेक्स्ट वाले में क्या बोला गया हमसे,
ब्लाउज है यार पचती
Punctuality is a necessary habit in all public affairs of a civilized society, ठीक है। इस पैसेज को आप पढ़ेंगे, ठीक है ना, इस पे मैं सीधे क्वेश्चन आंसर पे चलता हूँ इसके, ठीक है ना।
वो बारह है के रसोई है
अब देखिए ये इस प्रकार का पैसेज है, आप वीडियो को यहाँ पॉज करिए फिर इसको पढ़िए, ठीक है,
फिर खाया कितनी है तो नाइट कोन
और ये भी पढ़िएगा पॉज करके, सीधे मैं इसके क्वेश्चन आंसर पे आता हूँ, ठीक है ना।
ओ हूँ पूछी
आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं और ऐसे पैसेज आपको सॉल्व करने आने चाहिए ताकि आपको फ्यूचर टेंथ में आपको कोई डिफ़िकल्टी नहीं होगी और ऐसे ही पैसेज आपको वहाँ मिलने वाले हैं, ठीक है ना। अब देखिए क्योंकि मेरे ये पैसेज पड़ा हुआ है तो मैं इसका सीधा आंसर दूंगा आपको, ठीक है ना।
काल ना बेटी पूछी ने
Why is punctuality necessary in a civilized society, तो सिविलाइज्ड सोसाइटी में पंक्चुअलिटी क्यों ज़रूरी है, तो पैसेज की पहली लाइन में ही अपने को आंसर मिलेगा, ठीक है ना। तो ये ढूंढना आपके लिए बड़ी बात नहीं है, ठीक है ना। तो इसकी पहली लाइन में ही अपने को आंसर मिल जाएगी। ये एक हैबिट होती है और कहते हैं कि अगर एक डिस्टर्ब होता है तो सारी चीज़ें इस टाइम में डिस्टर्ब हो जाती हैं, ठीक है, इसलिए पंक्चुअलिटी इज़ नेसेसरी, ठीक है ना। तो ये तो हो गया, ठीक है ना। अगला, who can disregard punctuality, disregard मतलब होता है डिसरिगार्ड पंक्चुअलिटी, तो इसका आंसर होगा पीपल, ऐसे लोग डिसरिगार्ड कर देते हैं जो कि क्या होते हैं, स्पार्सली रहते हैं, मतलब स्पार्सली पॉपुलेटेड एरिया में कम घनी आबादी में रहते हैं वो लोग कर देते हैं, ठीक है ना। फिर है what sort of guest are फॉरगिवन ऑफ अनपंचुअलिटी, ये क्वेश्चन मैं आपके लिए छोड़ता हूँ, ठीक है ना, ठीक है ना। इनके आंसर आप यहाँ से ढूंढ के देंगे, ठीक है ना, आ, पता लगेंगे मतलब, ठीक है ना। इनके जो छोटे क्वेश्चन हैं जिनको आंसर ढूंढने में थोड़ी डिफिकल्टी होती है वो मैं बता देता हूँ, ठीक है। अगर इनमें भी कोई आपको दिक्कत आए तो आप कमेंट कर, कर सकते हैं, ठीक है ना, आपको उसके लिए भी सोल्यूशन मिल जाएंगे, ठीक है। आ, जो ये टफ क्वेश्चन नाइन्थ और टेंथ नंबर पे आते हैं, ये क्वेश्चन थोड़े टफ होते हैं, ठीक है ना। इसके, इसके अंदर आपकी वोकैब अच्छी होनी चाहिए ताकि आप इनको अच्छे से सॉल्व कर पाएँ, ठीक है ना। देखना, find the word in the passage which convey the similar meaning, मतलब जिसका मीनिंग क्या निकले, सेम निकले, ठीक है ना। तो देखिए पहला है थिनली स्कैटर्ड। थिनली स्कैटर्ड का तो वर्ड हमने अभी पढ़ा था, ठीक है ना, वो था आपने sparsely, S P A R S E L Y, ठीक है ना, ये वर्ड पैसेज मिल जाएगा, ठीक है ना। कल्चर्ड, कल्चर्ड बहुत ईजी है, कल्चर्ड मतलब सिविलाइज्ड, ठीक है ना, सिविलाइज्ड कर देंगे, C I V I L I Z E D, ठीक है ना, सिविलाइज्ड, ठीक है। नेक्स्ट है adjective form of the words. Adjective form चाहिए तो देखो पंचुअलिटी का पंचुअल और कंफर्टेबली का कंफर्टेबल, ठीक है ना, हो गया इस प्रकार से। फिर जो आपको सेक्शन बी मिलेगा वो भी ट्वेंटी मार्क्स का होगा, ठीक है ना, जिसमें ऑप्शन क्या दे रखे हैं कि सेवन नंबर का फर्स्ट क्वेश्चन होगा, सेकंड भी सेवन और एक होगा सिक्स का, ठीक है ना, इस प्रकार से रहेंगे। अब मान लीजिए आप शिवानी है भरतपुर से, एनुअल फंक्शन का जो है उसके बारे में कुछ लिखिए इन लाइंस का यूज़ करके, तो आप जानते हैं जो इम्पोर्टेंट आपके लिए लेटर है वो अपलोडेड है, आप उनको पढ़ लीजिएगा, उनके बाहर आपसे के नहीं पूछे जाने के चांस है, ठीक है ना, पूछे जाने के चांस ना के बराबर है। फिर ईमेल है, ईमेल एक ही अपलोड किया है लेकिन तरीका बताया हुआ है, अगर दिक्कत आती है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए ताकि इंपॉर्टेंट ईमेल जितने भी हो सकते हैं आपके वो सारे अपलोड कर देंगे, ठीक है ना, वो आज के आज हो जाएंगे अगर आप कमेंट करेंगे तो, ठीक है ना। फिर देखिए आपको कोई एक आउटलाइन दे देंगे और आपको बोलेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ न्यूज़पेपर हो गया, इंपॉर्टेंस ऑफ ट्रीज़ हो गया, ठीक है ना, या फिर आपसे कभी-कभी ये भी पूछते हैं कि क्या-क्या आप डिबेट में कर सकते हो, मतलब पॉइंट लिखिए जो फ़ोन यूज़फुल है या computer, how to use computer, ऐसी चीज़ें आपको दी जा सकती है। ये प्रेडिक्टेबल नहीं है क्योंकि कोई भी टॉपिक जो नया होता है उसके बारे में दिया जा सकता है, लेकिन इंपॉर्टेंट जो आपके हैं स्पीच जो भी है वो अपलोडेड है पैराग्राफ, ठीक है, आप वो देख सकते हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। और डिबेट हो सकता है, जॉइंट फैमिली के बारे में हो सकता है, कुछ भी पूछा जा सकता है। फिर आपसे स्टोरी कोई भी आ सकती है, लेकिन स्टोरियाँ जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, कैप सेलर हो गई, ठीक है ना, ऐसी ये कैप सेलर है जैसे, तो ये इंपॉर्टेंट स्टोरी है वो सारे आपके लिए अपलोड है, तो आप चैनल की प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं, वहाँ से आपको ये जो बीस नंबर का पोर्शन है ये तो आपको वहाँ कंप्लीट मिल जाएगा। अगर आपको लगता है कि इस टॉपिक में कुछ और चाहिए आपको तो कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है ना।
फिर आपके सेक्शन सी आता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है ना, ये मेन है, कहने का मतलब ये फ्यूचर में काम आने वाली चीज़ है बहुत ही ज़्यादा। जैसे ग्रामर के हैं पाँच नंबर के question, we dash the match yesterday. Yesterday जब भी मिले एगो, आपको जब भी एगो मिले या यस्टरडे मिले या लास्ट, लास्ट के साथ मिले, last day, last month, last year, तो हमेशा सेकंड फॉर्म भर दो, कुछ भी नहीं देखना। तो विन है, विन के सेकंड फॉर्म होती है डब्ल्यू ओ एन, ठीक है ना, क्या होती है डब्ल्यू ओ एन, और इसको पढ़ते हैं वन, ध्यान रखिएगा क्या पढ़ते हैं इसको, वन पढ़ते हैं, वन नहीं पढ़ते, वन पढ़ते हैं, ठीक है ना। अगला देखिए, Raj and Harsh dash for two hours. देखिए फोर या सिंस, इसके बाद में अगर समय दिया हुआ हो तो हमेशा या तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस आएगा, या पास्ट परफेक्ट कंटिन्यू टेंस आएगा, या फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस आएगा। लेकिन हम कैसे पता लगाएं, तो ध्यान दीजिएगा, अगर सेंटेंस छोटा है और सिंपल एक ही सेंटेंस है तो वहाँ पे हमेशा present perfect, present perfect continuous tense भर दीजिए, ठीक है ना। और सेंटेंस में कुछ और चीज़ मेंशन हो, कोई पास्ट का वर्ड हो तो पास्ट परफेक्ट भर दीजिए, और फ्यूचर का तो फ्यूचर भर दो। तो हमने कहा यहाँ पे और कुछ भी नहीं है, फोर है और उसके बाद टाइम दे रखा है, तो यहाँ भरेंगे राज और हर्ष दो है तो हैव बीन और रीडिंग, ठीक है ना, हैव बीन रीडिंग, ठीक है, बड़ा सिंपल है, हैव बीन रीडिंग। अगला देखिए, this cycle dash along this street every day. ध्यान रखिए जब भी आपको एवरी डे, ऑलवेज, सेल्डम, ठीक है ना, डेली, ये वाले वर्ड मिले तो हमेशा प्रेजेंट सिंपल भरो। तो आपने कहा दिस साइकिल सिंगुलर है तो रन है, तो रन का singular R U N S runs हो जाएगा, ठीक है ना, रन्स। अगला देखिए, we dash the Hawa Mahal next month. जब भी next day, next month, next year या फिर आ जाए टुमारो, ठीक है ना, टुमारो, ये जब भी वर्ड मिले आपको हमेशा शैल विल के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। तो वी के साथ आप आई और वी के साथ शैल आता है, विल आप सबके साथ लगा सकते हो, तो आप इसमें विल लिखो, विल सी लिखो या शैल सी लिखो, दोनों ही करेक्ट है आपके, ठीक है ना। अगला देखिए, the patient dash before the doctor came. ध्यान रखिए बिफोर और आफ्टर का कॉन्सेप्ट, बिफोर के बाद हमेशा सेकंड फॉर्म और बिफोर से पहले हमेशा हेड थर्ड फॉर्म। और जब आफ्टर मिले आपको, आफ्टर मिले तो आफ्टर के बाद में हमेशा हेड और थर्ड फॉर्म लगा दो और उससे पहले हमेशा वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा दो, ठीक है ना। तो ये बिफोर है, केम सेकंड फॉर्म, तो यहाँ had died, had D I E D, had died, ठीक है ना। अगला देखिए, some students excited about the idea. देखिए सम स्टूडेंट्स आया मतलब ये प्लूरल है, तो प्लूरल के लिए आता है आर, ठीक है ना। फिर देखिए neither Rajveer nor his children, तो नीदर नॉर का ध्यान रखिए, नीदर नॉर ईदर और में जो बाद में आता है उसी के अनुसार वर्ब आएगी। तो हिज चिल्ड्रन है, प्लूरल है, तो प्लूरल के लिए स्पीक आएगा, स्पीक आता है सिंगुलर के लिए, ठीक है। तो ऑप्शन सेकंड वाला करेक्ट।
इधर किशन और अंकित, अब और आ गया अंकित आ गया, अंकित सिंगुलर है इसलिए हैज़ लगा दो, ऐसे नहीं किशन और अंकित दो लोग हैं तो हैव लगा दे, नहीं, ठीक है ना। और इनके वीडियो अपलोडेड है, टेंस हो गया आपके, डिटर्मिनर्स हो गए, प्रीपोजिशन हो गए, ठीक है ना, और जो वर्ब सब्जेक्ट कॉन्कर्ड, इन सभी ये शानदार वीडियो अपलोड है, आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर चेक कर सकते हैं ताकि आपके कोई डाउट नहीं रहे, ठीक है। फिर देखा है इफ़ एनीबडी, ध्यान रखिए एनीबडी या समबडी ये जब भी मिले सिंगुलर ही होंगे। इफ़ एनीबडी तो कॉल्स हो गया, anybody calls, uh, uh, tell them that I am out, ठीक है ना। तो क्या होगा, एनीबडी हो गया, एनीबडी के लिए कॉल्स, ठीक है। The contractor along with his workers, ध्यान रखिए कॉन्ट्रैक्टर है, अलॉन्ग विथ आ जाए, एज वेल आ जाए, उसके बाद वाला कोई मैटर नहीं करता है। इनसे पहले क्या लिखा हुआ है वो देखना, पहले द कॉन्ट्रैक्टर सिंगुलर है तो आप करोगे इज, ठीक है ना। अगला देखिए, क्योंकि यहाँ बात सिर्फ कॉन्ट्रैक्टर की हो रही है। अगला देखिए, सुटेबल डिटरमाइनर्स फिल करने हैं। Do you remember the questions asked in the interview, तो देखिए क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा गया और नेगेटिव सेंटेंस है तो इसमें एनी फिल कर देंगे। Do you remember any of the questions asked in the interview, several नहीं आएगा, ठीक है। शी नोज वेरी, वो जानती है बहुत, अबाउट हिम, उसके बारे में, फ्यू या लिटिल, तो कहेंगे वेरी लिटिल या वेरी फ्यू। तो ध्यान दीजिए क्योंकि फ्यू, फ्यू आता है आपने काउंटेबल, ठीक है, और लिटिल आता है अनकाउंटेबल, ठीक है। अब यहाँ पे उसके बारे में जानना तो ये अनकाउंटेबल होता है, तो यहाँ पे वेरी लिटिल करेंगे आप। हालांकि very few about him, very little, इसमें लिटिल, उम, ठीक बैठ रहा है, ठीक है, तो इसमें लिटिल फिल कर देंगे। अगला देखिए, Premchand wrote, Premchand wrote novels, any या मैनी, तो आपने कहा इसमें मैनी, पॉजिटिव सेंटेंस है इसलिए many. Dash citizen should vote, few या एवरी, तो आप जानते हैं एवरी सिटीजन शुड वोट, ठीक है ना। नेक्स्ट है Reena has not bought, Reena ने नहीं खरीदा न्यू बुक्स रिसेंटली, एनी या सम, तो एनी, ठीक है ना, क्या आएगा इसमें एनी। अगला देखिए, नेक्स्ट है the lion was killed, the hunter a sword. देखो जब भी कोई चीज़ किसी के द्वारा किया जाता तो बाई लगाई, और किसी औजार के साथ या वेपन के साथ किया जाता तो विद लगाइए, ठीक है ना। तो यहाँ ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि by the hunter with sword, ठीक है ना। The clerk divided his property, जब भी डिवाइडेड वर्ड आए, यहाँ देखिए फोर सन्स है, ये कॉन्सेप्ट ध्यान रखिएगा। अपनी जो बुक है ना उसमें जब भी नंबर टू मोर देन टू दिया हुआ है तो बिटवीन बोला गया है, लेकिन ये डिवाइड जो वर्ड है ना, जब भी कोई चीज़ इक्वली बांटी जाती है तो उसके लिए अमंग आता है, ठीक है ना। तो इसमें आप अमंग फिल करोगे, ठीक है ना, ये ध्यान रखना। नहीं तो मोर देन टू हो तो हमेशा आता है अमंग, और, अ, दो के बीच में बात हो तो आता है बिटवीन, ठीक है। तो इसमें फोर सन्स है तो फोर सन के बीच में इक्वली बांटा जा रहा है तो आप बिटवीन भरोगे, नहीं तो नॉर्मली हम अमंग भरते हैं, ठीक है। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन बिटवीन होगा, ठीक है।
My uncle and aunt have been living in this house, तो देखिए यहाँ पे फिक्स टाइम आया तो जब भी पॉइंट ऑफ टाइम होता है सिंस आता है, तो यहाँ पे फिल कर देंगे हम सिंस, ठीक है। They will return dash a month, वो लौट आएंगे इन या ऑन, तो in, in a month. The Ramayana is laying the table, on the table, on table के सरफेस में इसलिए ऑन, ठीक है ना। इसके बाद में सेक्शन डी है, ठीक है, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताए हुए हैं, जो रेफरेंस टू द कॉन्टेक्स्ट है, स्टेंजा है, उनके बारे में किस प्रकार करना है सॉल्व, और जो इंपॉर्टेंट कौन से वो सारे अपलोडेड हैं, ठीक है। आप चैनल के प्लेलिस्ट में या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जब चेक करेंगे तो भी आपको वहाँ पे एक प्लेलिस्ट मिलेगी, उसके अंदर आपको सारी चीज़ें मिल जाएगी, ठीक है ना। तो उम्मीद करता हूँ आप इनकी बेहतरीन प्रैक्टिस करेंगे, पैसेज को अच्छे से करेंगे, जो लेटर एप्लीकेशन बताएं उनको करेंगे। ईमेल और चाहिए आपको जो इंपॉर्टेंट है वो तो कमेंट ज़रूर करिएगा, ठीक है। साइंस, मैथ्स, इन सभी के पेपर आपको यहाँ मिल रहे हैं, ठीक है, हिंदी वगैरह सबके, ठीक है ना। तो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।